फैसले लिएगे बावज़ुद इसके विपक्ष की तरह से CBI जार्ज की जा रही है अब क्या लगता है इस पूरे मामले में किस करवट जो है उन्ट बैठ सकता है और अपडेट क्या है देखी ये ये जो पूरा मामला है इसमें उन्ट किस करवट बैठेगा इसके लिए सबसे पहले अगर किसी विक्ति से बात होना जरूरी है तो मादमिक शिक्षा बोड राजस्तान के जो बरखास हो चुके बोड अद्देख्ष है डीपी जारौली उनसे हम रूबरू होते हैं सर सरकार ने कल एक बड़ा फैसला लिया हाई लेवल मीटिंग में और आपकी बरखास्त की की जो खबर है सबसे पहले वो निकल करके सामने आई उस विशे पर आपसे बात करना जाएं सरकार का फैसला अपनी जगे पर है लेकिन ये जो फैसला लिया गया है जिस मीटिंग में ये फैसला लिया गया है वो इसमें शामिल थे मैं इतना कह सकता हूँ मैं शिक्षक रहा हूँ मैं कहीं जुड़ा हुआ नहीं रहा हूँ और एसे किसी कार्य में पूरे जीवन में ही कभी संदलीमता नहीं रही है वक्त आएगा समय आएगा सारी चीजें क्लियर हो जाएगी सारी चीजें क्लियर हो जाएगी लेकिन कुछ चीजां ऐसी हैं जिनकी जानकारी शायद केवल आपके पास में सबसे महतपूर जो आरोप लग रहे हैं लगातार की जो लोग रिटाइड थे उन अधिकारियों को इस कार्य में लगाया गया उसके साथ प्राइवेट वेक्ति को ये जिम्मेदारी दी गई जैपूर जैसी महतपूर जगे पर जहां सिक्षा संकुल है वहां जिसके स्ट्रॉंग रूम से पेपर आउट हुआ उस जगे की जिम्मेदारी एक प्राइवेट वेक्ति को दिया जाना उस जगे के जिम्मेदारी हमने नहीं दीए हमने हर जिले में जिला समनोय बनाए और बड़ा जिला होने से या चार जिला समनोय भी बनाए वो सारे government के थे और इन सभी की जिम्मेदारी रेती है जिला परिक्षा संचालन समीति की रेती है ये जितने भी culprit अभी तक पकड़े गए इन किसी को हमने नीफ्त नहीं किया है शिक्षा संकुल की जिम्मेदारी किस अधिकारी पर थी और उस अधिकारी के किलाफ जब तथे सामने आ गए SOG ने ये कहा कि शिक्षा संकुल के strong room से paper out हुआ है तो आखिर उसके खिलाफ कारवाई क्यों ने की गई शिक्षा संकुल की जिम्मेदारी देने का दाईत जिला समीती का है हमारा नहीं है हमारा कारी केवल वहाँ प्रस्ट पत्र पहुंचाने तक का कुछ बड़े नामों का खुलासा केवल आपके माध्यम से हो सकता है इसमें कितनी सच चाहिए इसमें मुझे कुछ पता नहीं है अब आगे क्या हुआ है इन चीजों का ना मेरे जीवन में कभी अनुभव रहा है ना मैं ऐसा अनुभव लेने की इच्छा रखता हूं शिक्ष फैसले अब क्या होंगे जब आप किरें वरकास्त कर दिये तो इस पर मुझे कुछ करना का अधिकार ही नहीं है एक जो सवाल बाकी रह जाता है कि जितने लोग इस पूरे नेक्सिज में इंवाल्व आपको लगता एक राजनितिक संग्रक्षन भी था इन तमाम लोगों के पास यह सो प्रतीशत है कि बिना राजनितिक सरंक्षन के यह जो कारी हो रहा है जब पहले से पता शिक्षा संकुल से पेपर आउट हुआ यह शायद मुझे उन्हीं लोगों से पूझना चीए जिनको यह पता है क्योंकि हो सकता है इन लोगों का वरसों से इसे चलता हो और वरसों से इनका कोई ग्रूप हो क्या हो यह तो जब एसो जी जहाँ च करेगी अप महत पूर बात कह रहे है कि यह राजनितिक संग्रक्षन इस पेपर ग्रोगोगों को हो सकता है क्योंकि प्रदेश के अंदर प्रदेश सरकार का इसमें कोई रोल नहीं कि रहा हूं कि जो गिरों यह कारी करता है वह किसी सरकार के प्रक्षमें नहीं कई यह है के बता है यह इसे डिसला कोई से पता था है उनसे तरफे पमाद्मिक की पर कहने हैं की जैंक प्रप्र लीग्लों की काम कर रहा है यह बहुत महत्पूर बेहत गंभीर हो जाता है